हेलो स्टूडेंट, प्रश्नावली 12.2 में क्वेश्चन नंबर 13 पे हम हैं। क्वेश्चन नंबर 13, एक गोल मेजपोश पर छह समान डिजाइन बने हुए हैं। एक एक गोल मेजपोश है, इस पर छह डिजाइन बने हुए हैं, ठीक है, जैसा आकृति 12.14 में दर्शाया गया है। यदि मेजपोश की त्रिज्या त्रिज्या हमें दी गई है तो हम क्वेश्चन नंबर 13 की त्रिज्या नोट कर लेंगे, यानी मेजपोश की त्रिज्या, यानी हमें आर मिल जाएगा ना। आर कितना है, मेजपोश की त्रिज्या है 28 सेंटीमीटर, ठीक है, और 0.35 प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिज़ाइनों को बनाने की लागत हमें ज्ञात करनी है और वर्गमूल तीन एक पॉइंट सात का प्रयोग भी करना है। आप यहाँ देख रहे हो ये मेजपोश की डिज़ाइन है। देखो तो ये जो डिज़ाइन है ये एक तरह से वृत्तखंड है, वृत्तखंड, ठीक है। आप यहाँ से देखो, अगर हम इसको ऐसे करके ऐसे मिलाएंगे तो ये क्या बनेगा, वृत्तखंड, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। वृत्तखंड का क्षेत्रफल हमें निकालना होगा। तो वृत्तखंड के क्षेत्रफल के लिए हमें त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालना पड़ता है और उसमें से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले कोण निकालेंगे। तो कोण 360 बाई छः हो जाएगा, क्योंकि छः भागों में बंटेगा ना, छः भागों में बंट रहा है, तो ये बन जाएगा 360 बाई छः, छः के छत्तीस, यानी साठ डिग्री का कोण है ये, ठीक है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या बनेगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल बन जाएगा एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा, ठीक है। या हम कह सकते हैं क्योंकि ये सिक्सटी का कोण है तो ये ना यूज़ करके वर्गमूल तीन बटे चार भुजा का स्क्वायर आप इसमें यूज़ करेंगे फॉर्मूला, ठीक है। दोनों में से कोई भी फॉर्मूला हम यूज़ कर सकते हैं। वर्गमूल तीन की वैल्यू वन पॉइंट सेवन दी गई है हमें, है ना, वन पॉइंट सेवन तो दी गई है, बाई चार है, भुजा कितनी है अट्ठाईस, अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस। तो अब इनको हम गुना करके लिख लेते हैं। तो इसकी गुना कितनी बन जाएगी, को गुना कर लेते हैं अट्ठाईस को सात से, सात दूनी चौदह और पाँच उन्नीस। इसको हम सत्रह से अगर गुना करते हैं, चार नौ, तो गुना इतनी आ जाएगी आ, इसकी। तो ये आ गया आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल। और त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल हमें निकालना है। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, थीटा बाई तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. थीटा इसमें साठ डिग्री है तो साठ बाई तीन सौ साठ, पाई हमने क्या यूज़ करना है, बाईस बाईस सात आर स्क्वेयर अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, जीरो से जीरो कैंसिल, छः एकम छः, छः छिके छत्तीस, दो के पहाड़े पे दो दूनी चार, दो तीये छः। अब तीन से कुछ भी नहीं कट रहा तो अभी हम इनकी सबकी गुना कर देंगे। तो ये गुना करने पे आ जाएगा बारह सौ बत्तीस बाई तीन, बाईस दूनी चवालीस को चवालीस को अट्ठाईस से गुना करेंगे। अट्ठाईस गुना करके इसलिए नहीं दिखा रही हूँ मैं क्योंकि बहुत लंबा वीडियो चला जाएगा फिर। बारह सौ बत्तीस बाई तीन है, तीन से इसको भाग करेंगे तो चार सौ दस पॉइंट छः सात आ जाएगा। ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर लगा लेते हैं। अब आप ये देखो वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से, इस त्रिज्याखंड के में से अगर हम ये त्रिभुज का माइनस कर लें तो ये वृत्तखंड का बचेगा ना। तो वृत्तखंड का क्षेत्रफल, वृत्तखंड क्या है, डिजाइन ही है, तो हम डिजाइन का क्षेत्रफल भी ले सकते हैं या वृत्तखंड का क्षेत्रफल। ये बन जाएगा त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल हमने सोल्व किया है तो चार सौ दस पॉइंट छः सात है और त्रिभुज का क्षेत्रफल तीन सौ तीस पॉइंट दो है। इनको आप माइनस करेंगे तो आ जाएगा सतहत्तर पॉइंट चार सात सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, जब भी माइनस करते हो चार सौ दस पॉइंट छः सात में से तो पॉइंट से पॉइंट मिलाना होता है, फिर माइनस करते हैं हम। ठीक है, ऐसे करके ये आ जाएगा सात सात, ठीक है, और तीन जीरो, इस तरह से माइनस करते हैं तो ये वृत्तखंड का क्षेत्रफल है, यानी एक डिज़ाइन का क्षेत्रफल है। तो एक डिज़ाइन का क्षेत्रफल कितना आ गया है, सतहत्तर पॉइंट चार सात सेंटीमीटर स्क्वायर। और ऐसे ऐसे छः डिज़ाइन बने हुए हैं तो छः डिज़ाइन का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, छः गुना सतहत्तर पॉइंट चार सात। ठीक है, इनको गुना करेंगे तो चार सौ चौंसठ point eight two centimetre square आ जाएगा, सतहत्तर पॉइंट चार सात को छः से गुना करने पर। अब एक सेंटीमीटर स्क्वायर डिज़ाइन पर कितना खर्च आता है, डिज़ाइन पर खर्च कितना बताया गया है हमें, एक सेंटीमीटर स्क्वायर पर वर्ग सेंटीमीटर पर जीरो पॉइंट तीन पाँच, जीरो पॉइंट तीन पाँच रुपये। ठीक है, और चार सौ चौंसठ पॉइंट आठ दो सेंटीमीटर स्क्वायर डिज़ाइन पे खर्च होगा तो जीरो पॉइंट तीन पाँच को हम चार सौ चौंसठ पॉइंट आठ दो से गुना कर देंगे। गुना करने पर आ जाएगा एक सौ बासठ पॉइंट आठ छः आठ रुपये। देखो गुना करने में कोई दिक्कत नहीं है, चार सौ चौंसठ पॉइंट आठ दो को पॉइंट को हटा दो, चार सौ चौंसठ बयासी को आप पैंतीस से गुना कर लो, गुना करने पर जितना आएगा, ठीक है, एक जो छः आठ जो भी आएगा, तो पॉइंट के बाद चार अक्षर आ, हम गिनेंगे, ठीक है। दो जीरो भी आ रही हैं क्योंकि इसको गुना करने पर जब हमने इनकी गुना की तो ये आया था, तो पॉइंट के बाद यहाँ दो अक्षर हैं, यहाँ दो अक्षर हैं, तो कुल मिला के चार अक्षर हैं, एक दो तीन चार, तो यहाँ पॉइंट इसलिए लगा देंगे हम, ठीक है। इस तरह से हम पॉइंट वाले में भी गुना करने में कोई मिस्टेक नहीं होती है। आप बिना पॉइंट को सोचे पहले इनकी आपस में गुना कर दें, फिर पॉइंट लास्ट में लगा लो, तो इतना आज का आंसर आ जाएगा। सोल एक सौ बासठ पॉइंट छः आठ रुपये, एक सौ बासठ रुपये अड़सठ पैसे खर्च आएगा डिज़ाइन बनाने में। अब लास्ट क्वेश्चन है इसका, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तीन में त्रिज्या आर है और वृत्त के उस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल जिसका कोण पी है, तो इन चारों में से ऐसा कोण होगा। त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना है। देखो त्रिज्या हमें क्या दी हुई है इन्होंने, आर, और कोण पी डिग्री, कोण है पी डिग्री। तो त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है कोण यानी थीटा, थीटा की जगह यहाँ पी है तो पी बाय तीन सौ साठ, पाई आर स्क्वायर की जगह कैपिटल आर है, तो ये एक हमारा आंसर आएगा। अब हम देखते हैं पी बाई तीन सौ साठ में यहाँ दो पाई आर है, तो दो पाई आर वाला तो आंसर आ ही नहीं सकता, पाई आर स्क्वायर होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो ये भी दो पाई आर है, ये दो पाई आर है, तो ये दो आंसर तो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। इससे मैच करते हैं तो पी बाई तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर तो हमें ऐसे दे नहीं रखा, यहाँ पे पी बाई एक सौ अस्सी है, पाई आर स्क्वायर है, तो ये आंसर बचा है जिसमें आपको पी सात सौ बीस, यहाँ दो पाई आर स्क्वायर लिखा है, तो देखो दो एकम दो, इससे काटेंगे तो तीन सौ साठ, ठीक है। इसको अगर हम थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं डी पार्ट को, दो से सात सौ बीस को काटते हैं तो पी बाई तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर ये बन जाता है, इसलिए इसका आंसर क्या है, डी ऑप्शन। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक मार्क्स में, एक नंबर में बहुत बार ये पूछा जाता है।